नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संतोष और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel technical guideji. दोस्तों, इस वीडियो का टॉपिक है best soldering station in India, यानी कि इंडिया में अवेलेबल कौन सा soldering station आपके लिए बेस्ट है, कौन सा ब्रांड या कौन सी company आपके लिए बेस्ट है, क्यों बेस्ट है और उनके Price क्या है। दोस्तों, शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मुझे electronics फील्ड में रहते हुए पंद्रह साल से ज़्यादा हो गए हैं और मुझे इन सब चीज़ों का बहुत ही अच्छा खासा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है और मैं अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के आधार पर आपको बताऊंगा जो भी बताऊंगा, इसलिए आप मेरी बातों पे हंड्रेड परसेंट भरोसा कर सकते हैं। तो बिना गंव समय गंवाए चलिए शुरू करते हैं अपना टेक ज्ञान। दोस्तों, वैसे तो कई सारे ब्रांड्स और कंपनीज हैं जो कि soldering station बनाते हैं। इनमें से कुछ इंडियन हैं, कुछ जापानीज, कुछ अमेरिकन, कुछ जर्मनी, कुछ मेड इन इटली और कुछ मेड इन चाइना। तो जो मेड इन चाइना है उनके ऊपर तो आप बिल्कुल भी भरोसा मत कीजिए। मैंने कई चाइनीज soldering आयरन और soldering station इस्तेमाल किए हैं, वो बिल्कुल ही घटिया क्वालिटी के बने होते हैं। उन्हें अगर आप एक बार ख़रीद लेंगे तो पछताने के अलावा आपके पास और कोई उपाय नहीं रहेगा। एक तो वो ठीक से हीट नहीं होते हैं, दूसरे उनके स्पेयर पार्ट्स आसानी से नहीं मिलते हैं और वो अपने जब मर्जी तब ख़राब हो जाते हैं। इसलिए चाइनीज़ soldering station तो आप कभी भी ना लें। अब बचे soldering station made in Germany, made in U S A, made in Italy या फिर मेड इन अलग अलग कंट्रीज़। इनमें से कुछ soldering station तो काफ़ी अच्छे हैं, मैंने इस्तेमाल भी किया है, लेकिन इनमें दिक्कत यह है कि इनके Price बहुत ही ज़्यादा होते हैं और इनका आफ्टर सेल्स सर्विस बहुत ख़राब है और इनके स्पेयर पार्ट्स जैसे कि हीटिंग एलिमेंट या बिट या कभी आपका अगर soldering station ख़राब हो जाए तो उसके अंडर का पार्ट्स जैसे कि ट्रांसफार्मर, सर्किट बोर्ड, वो सब आसानी से नहीं मिलते हैं और अगर मिलते भी हैं तो company वाले बहुत ही मनमानी Price मांगते हैं, इसलिए इनको भी तो आप भूल ही जाइए। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा ये तीन ब्रांड्स जिनके ऊपर आप भरोसा कर सकते हैं। उनमें से एक है hakko और दूसरा है goot, तीसरा है Soldron. तो चलिए इन्हें करीब से देखते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं Soldron soldering station की। इनके कई सारे ब्रांड्स हैं, ये कई सारे वोल्टेज में अवेलेबल है।
ये जो Company है Soldron, ये hundred percent made in India है, यानी कि ये एक इंडियन ब्रांड है और इनका soldering आयरन और soldering station काफ़ी बिकता है इंडिया में और लोग इसके ऊपर काफ़ी भरोसा भी करते हैं। लेकिन दिक्कत यह है कि इनके कई सारे डुप्लीकेट ब्रांड्स यानी कि डुप्लीकेट प्रोडक्ट्स आ गए हैं इंडिया में, तो लोग पहचान नहीं पाते हैं कि कौन सा असली है और कौन सा नकली है। तो पहले मैं इसकी खूबियों के बारे में कुछ बता देता हूँ। आपको नब्बे परसेंट जो लोकल टेक्नीशियंस होते हैं जो कि टीवी, मोबाइल या अलग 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 बोर्ड या pcb रिपेयरिंग करते हैं, वो लोग आपको Soldron ही इस्तेमाल करते हुए मिलेंगे, क्योंकि ये काफ़ी रफ एंड टफ होता है और ये मेड इन इंडिया ब्रांड है, इजीली अवेलेबल है ऑल अक्रॉस इंडिया और इनके स्पेयर पार्ट्स भी बहुत ही इजीली अवेलेबल हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये एक मॉडल है soldering रिवर्क स्टेशन का Soldron की तरफ से। इसमें आपको मिलता है एक soldering आयरन और एक हॉट एयर ब्लोअर। तो मोस्ट प्रोबेबली कि अगर आप pcb रिपेयरिंग करते हैं तो आपको एक soldering आयरन और एक हॉट एयर ब्लोअर की ज़रूरत होगी। तो ये जो मॉडल है इसका, ये टू इन वन मॉडल है, यानी कि इसमें एक soldering आयरन और एक हॉट एयर ब्लोअर दोनों आपको मिलता मिल जाता है और काफ़ी कम Price में मिल जाता है। इसमें दिक्कत यह है कि ये ई एस डी सेफ यानी कि एंटी स्टैटिक नहीं है। तो आप अगर ऐसे छोटे मोटे रिपेयरिंग के काम करते हैं जिसमें जो कंपोनेंट्स लगे हुए हैं बोर्ड में वो ई एस डी सेंसिटिव नहीं है और उनके ख़राब होने का चांस नहीं है, तो आप लो बजट में ये Soldron का soldering station ले सकते हैं। ये बिल्कुल चीप एंड इकोनॉमिकल है और बहुत ही इजीली अवेलेबल है। तो चलिए देखते हैं अपना दूसरा soldering station. दोस्तों, हमारा अगला soldering station है वो है hakko ब्रांड की तरफ से, H A double K O Hakko. ये एक जापानीज ब्रांड है और काफ़ी ट्रस्टेड ब्रांड है। बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स इंडिया में और थ्रू आउट the world Hakko पे भरोसा करते हैं। इनके प्रोडक्ट्स काफ़ी रफ एंड टफ होते हैं और काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं और इनका परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया रहता है। hakko के सारे soldering स्टेशन आपको ई एस डी सेफ मिलेंगे। इनसे आप normal sixty three thirty seven जो लेड होता है वायर, आप sixty three thirty seven solder wire की soldering कर सकते हैं, या अगर आप लेड फ्री soldering करते हैं तो आप इनके हायर वाटेज soldering station भी ले सकते हैं। इनके सभी मॉडल्स ई एस डी सेफ हैं। इनका जो बिट है और heating element, ceramic heating element काफ़ी जल्दी गर्म होता है और काफ़ी लंबे समय तक चलता है।
इनके इसकी Price की बात करें तो इसकी Price शुरू होती है लगभग बारह हज़ार रुपये से, मतलब ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़। और अगर आप थोड़ा कम बजट में लेना चाहते हैं तो आप hakko के ऐसे soldering आयरन ले सकते हैं, टेम्परेचर कंट्रोल soldering आयरन, जिनका कि आप टेम्परेचर इस रेगुलेटर की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं। तो अगर आप किसी फैक्ट्री के लिए या किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए या किसी ऑथोराइज सर्विस सेंटर के लिए लेना चाहते हैं soldering station, तो ये hakko आपके लिए बेस्ट है। तो चलिए देखते हैं अपना अगला soldering station. दोस्तों, हमारा अगला soldering station है goot की तरफ से, जी डबल ओ टी goot. ये भी एक जापानीज ब्रांड है और इंडिया में काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है। इनके soldering station E S D safe और नॉन ई एस डी safe दोनों वेरिएंट्स में अवेलेबल हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये इनका एक बेसिक मॉडल है P X five zero one. ये ये इनका सबसे नीचे वाला मॉडल है। इससे ऊपर अलग अलग वॉटेज के soldering station अवेलेबल हैं। इनमें ख़ास बात यह है कि ये काफ़ी रफ एंड टफ है, काफ़ी लंबे समय तक चलता है, इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है और इनके स्पेयर पार्ट्स जैसे कि ये soldering टिप्स और हीटिंग एलिमेंट जो कि soldering टिप के अंदर रहता है हीटिंग एलिमेंट, इसके अलावा और भी जितने भी पार्ट्स हैं soldering station के अंदर के, वो सारे इजीली अवेलेबल हैं इंडिया में। Price भी काफ़ी अच्छा है। goot के soldering station के Price की बात करें तो इनकी इनका Price स्टार्ट होता है लगभग सिक्स थाउजेंड रुपीज़ से, यानी कि छः हज़ार रुपये से। तो अगर आप किसी फैक्ट्री या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए लिए soldering station लेना चाहते हैं और विद इन बजट लेना चाहते हैं तो goot आपके लिए बेस्ट है।
तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि इंडिया में अवेलेबल कौन सा soldering station बेस्ट है। एक तरफ आपके पास है Soldron, जिसकी Price शुरू होती है लगभग टू थाउजेंड रुपीज़ से, यानी कि दो हज़ार रुपये से। ये मेड इन इंडिया ब्रांड है और इंडिया में इजीली अवेलेबल है। तो अगर आप छोटे मोटे रिपेयरिंग के काम करते हैं तो आप Soldron ले सकते हैं। अगर आप किसी फैक्ट्री या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट या ऑथोराइज सर्विस सेंटर के लिए लेना चाहते हैं और आपको परफॉर्मेंस अच्छा चाहिए, लंबे समय तक चलने वाला चाहिए और ऐसा soldering station चाहिए जिसके ऊपर आप भरोसा कर सकें और जिनके स्पेयर पार्ट्स भी इजीली अवेलेबल हों इंडिया में, तो आप hakko और goot इनमें से कोई एक ले सकते हैं। hakko की Price शुरू होती है लगभग बारह हज़ार रुपये से, और इनका टेम्परेचर कंट्रोल soldering आयरन, इसकी प्राइस शुरू होती है छः हज़ार रुपये से। वहीं goot के soldering station की प्राइस शुरू होती है छः हज़ार रुपये से। और जैसे जैसे आप मॉडल सेलेक्ट करेंगे ऊपर वाला, वैसे ही इनके प्राइस बढ़ते जाएंगे। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया और आपको ये हेल्प मिलेगी अपना best soldering station चुनने में। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर अवश्य करें और इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। नमस्कार, जय हिंद।